Hello friends, welcome to GATE Excellence. अपन बात कर रहे थे ई एम टी और ई एम टी के अंदर अपन पढ़ रहे थे यूनिफॉर्म प्लेन वेव। आज अपन यूनिफॉर्म प्लेन वेव के दो मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट की बात करेंगे। एक कंसेप्ट का नाम है Skin Depth और सेकंड का नाम है लॉस टेंजेंट। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हैं, दोनों से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं अपन के GATE एग्जाम में। तो आपको बहुत डिटेल से मैं समझा रहा हूं दोनों कंसेप्ट। फर्स्ट कंसेप्ट अपन, अपन पढ़ेंगे Skin Depth और सेकंड अपना कंसेप्ट है लॉस टेंजेंट। तो आज आप हेडिंग डालो कंसेप्ट ऑफ Skin Depth. आज अपन बात करने वाले हैं Skin Depth की बात करने वाले हैं। Skin Depth जिसको अपन रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से, किसे रिप्रेजेंट करते हैं? डेल्टा से। और इसकी यूनिट क्या होती है? मीटर इसकी यूनिट होती है। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। आज अपन बात करने वाले कंसेप्ट ऑफ Skin Depth क्या होता है। E M wave, uniform plane wave में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है जिसे GATE में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, उसको अपन Skin Depth कहते हैं। और इसकी यूनिट क्या होती है? डेल्टा। इसकी इसको रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा से और इसकी यूनिट क्या होती है? मीटर इसकी यूनिट होती है। मैंने एज्यूम कर लिया ये मेरा कोई यूनिफॉर्म प्लेन वेव का सोर्स है जो कि z equal to zero पे है, ये मैंने एज्यूम कर लिया। यहां से मेरी मान लो मैंने एज्यूम करी एक यूनिफॉर्म प्लेन वेव जनरेट हो रही है, ये यूनिफॉर्म प्लेन वेव का सोर्स है। मान लो यहां से एक यूनिफॉर्म प्लेन वेव जो कि प्लस जेड एक्स के अलोंग जनरेट होके ट्रेवल हो रही है, ये मैंने एज्यूम कर लिया। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। मैंने ये एज्यूम कर लिया कि मेरे यूनिफॉर्म प्लेन वेव का सोर्स जो कि z equal to zero पे है और यहां से एक यूनिफॉर्म प्लेन वेव जनरेट होके इस मीडियम के अंदर ट्रेवल कर रही है। ये अगला, ये जो मीडियम है इस मीडियम का मैंने वेव प्रोपगेशन कांस्टेंट एज्यूम कर लिया गामा, जिसका रियल पार्ट कितना होता है आपको पता है, अल्फा होता है, और इमेजिनरी पार्ट कितना होता है, बीटा होता है। तो जे बीटा। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। देखो ये क्या है, z equal to zero पे एक मेरा यूनिफॉर्म प्लेन वेव का सोर्स है। यहां से एक, एक प्लेन वेव क्या हो रही है, जनरेट हो रही है, जो कि पॉजिटिव जेड एक्स के अलोंग क्या हो रही है, ट्रेवल कर रही है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो आपको पता है जब अपन ने वेव इक्वेशन को सोल्व किया था तो अपन की इलेक्ट्रिक फील्ड यानी यूनिफॉर्म प्लेन वेव के साथ एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अपन को कितनी मिली थी, ई नॉट ई की power minus alpha z cos omega naught minus beta z A x cap मिली या नहीं मिली? बिल्कुल मिली। जब अपन अपन का फर्स्ट लेक्चर था यूनिफॉर्म प्लेन वेव का, अगर कोई uniform plane wave positive Z x के अलोंग ट्रेवल कर रही है तो उसके अपन अपन ने फाइंड आउट की थी, अपन ने वेव इक्वेशन को प्लस जेड एक्स के अलोंग ट्रेवल करने वाली यूनिफॉर्म प्लेन वेव के लिए सोल्व किया, तो यूनिफॉर्म प्लेन वेव के साथ एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड की अपन को टाइम डोमेन के अंदर ये वाली वैल्यू मिली थी। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। तो मेरे को बताओ इस इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड कितना है? आप कहोगे ई नॉट ई की पावर माइनस अल्फा जेड इसका एम्पलीट्यूड है। तो मेरे को बताओ यहां पर अगर मैं एज्यूम कर लूं z equal to zero पे इस इस वेव के साथ एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड अगर मैं ई नोट एज्यूम करूं तो मेरे को बताओ आगे के लिए इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, ई नोट ई की पावर माइनस अल्फा जेड। मतलब इस वेव के साथ जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड एक्सपोनेंशियली डीके होगा जैसे जैसे मीडियम जैसे जैसे मेरी वेव मीडियम के अंदर क्या करेगी, पेनिट्रेट करेगी या मीडियम के अंदर ट्रेवल करेगी, तो इसके साथ जो एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड होगी इसके एम्पलीट्यूड में क्या आएगा, डीके आएगा, एक्सपोनेंशियली डीके आएगा। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। और इस वेव इक्वेशन की जब अपने वेव इक्वेशन को एक यूनिफॉर्म प्लेन वेव के लिए सोल्व किया for travelling in the positive z direction, तो अपन को पता है उस उस वेव के साथ एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड की अपन को ये वैल्यू मिली थी। और यहां से अगर मैं इसके एम्पलीट्यूड की बात करता हूं तो ई नॉट ई की पावर माइनस अल्फा जेड इसका एम्पलीट्यूड मिलता है, जो मैंने यहां लिख दिया। और मैंने एज्यूम कर दिया जेड इक्वल टू जीरो पे इसका एम्पलीट्यूड कितना है, इस वेव के साथ एसोसिएटेड इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड कितना है, ई नॉट है। और जैसे जैसे मेरी वेव मीडियम के अंदर पेनेट्रेट करेगी तो उसके साथ जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड के एम्पलीट्यूड में एक्सपोनेंशियली क्या आएगा, डीके आएगा। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। इसके एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी है, यानी यूनिफॉर्म प्लेन वेव के साथ जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड एक्सपोनेंशियली डीके होगा जैसे जैसे मेरी वेव मीडियम के अंदर क्या करेगी, पेनेट्रेट करेगी। और अगर इसका मैं ग्राफ बनाऊं तो ग्राफ कुछ ऐसा मिलेगा, ये मेरा एम्पलीट्यूड वर्सेस जेड के बीच में अगर ग्राफ बनाऊं तो at the z equal to zero पे इसका एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, ई नोट हो गया, जो अपन ने एज्यूम कर रखा है। और जैसे जैसे वेव आगे ट्रेवल करेगी मीडियम में तो इसके एम्पलीट्यूड में क्या होगा, एक्सपोनेंशियली डीके होगा। कैसे डीके होगा, एक्सपोनेंशियल डीके होगा। और एक वैल्यू बीच में कहीं ऐसी मिलेगी जहां पर इसका एम्पलीट्यूड ई नोट का कितना टाइम्स हो जाएगा, ई नोट बाई ई हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ई नोट बाई ई हो जाएगा। और ई नोट बाई ई कब होगा, जब आपकी जेड की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, वन अपॉन अल्फा के इक्वल हो जाएगी। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। देखो at the source, at the z equal to zero इसका एम्पलीट्यूड अपने एज्यूम कर रखा ई नोट, और जैसे जैसे वेव मीडियम के अंदर ट्रेवल करेगी तो उसके साथ जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड क्या होगा, डीके होगा, एक्सपोनेंशियली डीके होगा। At z equal to one by alpha इसके एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ई नोट बाई ई हो जाएगी। और इसी वन बाई अल्फा को अपन स्किन डेप्थ कहते हैं। क्या कहते हैं, Skin depth. यानी जेड की वेव वैल्यू जहां पर एम्पलीट्यूड की वैल्यू मैक्सिमम एम्पलीट्यूड की वैल्यू की वन बाई ई हो जाती है, उसको अपन क्या बोलते हैं, स्किन डेप्थ बोलते हैं। I hope यहां तक आपको समझ आ गया। तो अब बताओ स्किन डेप्थ कितनी हो जाएगी, स्किन डेप्थ की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, वन बाई अल्फा।
और स्किन डेप्थ आपका किसका मेजरमेंट है, आपको पूछे स्किन डेप्थ किसका मेजरमेंट है, स्किन डेप्थ किसका मेजरमेंट है, ये आपको कोई पूछे तो ये आपको क्या मेजर करके देता है, ये ये मेजर कर, करके देता है कि अपन की ईएम वेव मीडियम के अंदर कितना पेनिट्रेट कर सकती है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। यानी अल्फा की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी डेल्टा की वैल्यू उतनी कम होगी और मेरी वेव मीडियम के अंदर उतनी ही कम ट्रेवल करेगी, उतनी ही कम पेनिट्रेट करेगी। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा, क्योंकि उसका एम्पलीट्यूड क्या होगा, जल्दी से डीके होगा, यानी फास्ट रेट से डीके होगा। तो I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। और अल्फा की वैल्यू अगर अटेन्यूएशन कांस्टेंट की वैल्यू कम होगी तो मेरी डेल्टा की वैल्यू ज्यादा होगी, तो मेरी वेव है ना मीडियम के अंदर ज्यादा डिस्टेंस तक पेनिट्रेट करेगी। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। ये किसका मेजरमेंट है, तो आप कहोगे ये मेजरमेंट है कि वेव कितनी डिस्टेंस तक मीडियम के अंदर पेनिट्रेट कर सकती है, उसका मेजरमेंट आपको देता है। यानी डेल्टा की वैल्यू अगर ज्यादा होगी तो देखो, अगर मेरे किसी एक मीडियम के लिए डेल्टा टू की वैल्यू अगर डेल्टा वन से ज्यादा है तो मीडियम टू के अंदर वेव ज्यादा पेनिट्रेट कर सकेगी और मीडियम वन के अंदर कम पेनिट्रेट करेगी। और इसका मतलब कितना हो जाएगा, alpha two is less than alpha one, यानी यहाँ पर वेव में अटेन्यूएशन ज्यादा आएगा इस मीडियम के अंदर, इस मीडियम के अंदर, वन के अंदर, क्योंकि इसका अटेन्यूएशन कांस्टेंट ज्यादा है और इसका अटेन्यूएशन कांस्टेंट क्या है, कम है। तो ये किसका मेजरमेंट है, ये मेजरमेंट है कि आपके ईएम वेव मीडियम के अंदर कितना पेनिट्रेट कर सकती हैं उसका मेजरमेंट है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो अल्फा को भी अपन बोल सकते हैं मेजरमेंट, उसका उसका भी मेजरमेंट है। अल्फा भी आपको यही बताएगा कि वो वेव कितनी पेनिट्रेट कर सकेगी, और आपको डेल्टा भी किसका, उसी का मेजरमेंट है। और इनका रिलेशन क्या है, del equal to one by alpha. I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। ये होता है कंसेप्ट ऑफ स्किन डेप्थ। देखो ये मैंने एज्यूम कर लिया कि ये मेरा ईएम वेव का सोर्स है और at the boundary at the z equal to zero जहां पे सोर्स है वहां पर इस वेव के साथ एसोसिएटेड जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड मैंने ई not assume कर लिया। और मेरे को पता है अगर मेरा मीडियम लोसी मीडियम है यानी अल्फा की वैल्यू जीरो नहीं है तो मेरे को पता है इसके एम्पलीट्यूड में क्या आएगा, एक्सपोनेंशियल डीके आएगा। और अगर अल्फा की वैल्यू जीरो हो जाती है तो यहाँ पर एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, अगर मेरा मीडियम लॉसलेस है तो वहां पर स्किन डेप्थ जैसा कोई कंसेप्ट आता ही नहीं है। वहां पर अगर देखो अल्फा की वैल्यू जीरो आ जाएगी तो डेल्टा की वैल्यू कितनी मिलेगी, इन्फिनिटी मिलेगी, क्योंकि आपको पता है delta equal to one by alpha होती है। तो मतलब ऐसी वेव में लॉसलेस मीडियम का आप, आपको ही पता है लॉसलेस मीडियम में वेव का अटेन्यूएशन है ना नहीं होता है, वेव इन्फिनिटी डिस्टेंस तक ट्रेवल करती है, लेकिन अटेन्यूएशन कांस्टेंट के कारण वेव के साथ जुड़ी हुई इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के एम्पलीट्यूड में क्या आता है, एक्सपोनेंशियली डीके आता है, जिसकी वजह से वेव कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करने के बाद क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और आपको पूछे डेल्टा किसका मेजरमेंट है तो ये किसको मेजर करके देता है, ये आपको एवरेज डिस्टेंस बताना है कि वो वेव कितनी ट्रेवल कर सकती है। डेल्टा की वैल्यू ज्यादा होगी तो वेव मीडियम के अंदर ज्यादा पेनिट्रेट करेगी, अगर डेल्टा की वैल्यू कम होगी तो मीडियम के अंदर वेव कम डिस्टेंस ट्रेवल करके खत्म हो जाएगी। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये अपना होता है कंसेप्ट ऑफ Skin Depth. अब अपन बात करने वाले हैं कंसेप्ट ऑफ लॉस टेंजेंट। किसकी बात करेंगे आज अपन बात करने वाले हैं, सेकंड अपना कंसेप्ट है कंसेप्ट ऑफ लॉस टेंजेंट की बात करने वाले हैं। तो आपको मैंने पढ़ाया था मैक्सवेल की equation for time varying field के लिए, आपको एम्पियर्स लॉ मैंने बताया था। टाइम वेरिंग फील्ड के लिए एम्पियर्स लॉ कितना था, del cross H equal to conduction current density plus displacement current density. यही तो था आपका Ampere's law for time varying field. अगर दोनों तरफ मैं फेजर डोमेन के अंदर इसको कन्वर्ट करने की कोशिश करूंगा तो अपना कितना हो जाएगा, del cross H S equal to यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये सिग्मा ई होता है तो ये सिग्मा और इलेक्ट्रिक फील्ड का फेजर फॉर्म ई एस हो गया, और यहाँ पर डेल बाई डेल टी का कितना होता है, जे ओमेगा होता है, और ये मेरा डी का कितना हो जाएगा, एप्सिलॉन इंटू ई एस। मैंने मैंने मीडियम को एक सिंपल मीडियम एज्यूम किया है, सिंपल मीडियम है तो D equal to epsilon E use कर सकता हूँ, J equal to sigma E use कर सकता हूँ। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। और देखो ये अपन की हो गई, देखो del cross H equal to conduction current density plus displacement current density, इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं। यानी अगर मैं बात करता हूँ टोटल करंट डेंसिटी क्या हो जाएगी, जे टोटल एस लगा सकता हूँ, फेजर डोमेन के अंदर एस लिख दिया, equal to J conduction current density J C S लिख दूंगा, सिग्मा ई एस को मैंने बोल दिया कंडक्शन करंट डेंसिटी और इसको मैंने बोल दिया displacement current density J D S. I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो यहां से मेरे को बताओ जे सी एस की वैल्यू कितनी है, कंडक्शन करंट डेंसिटी की वैल्यू कितनी है, तो आप कहोगे इसकी वैल्यू तो सिग्मा ई एस है। और मैं पूछूंगा डिस्प्लेसमेंट करंट डेंसिटी की वैल्यू कितनी है, डिस्प्लेसमेंट करंट डेंसिटी की आप वैल्यू बताओगे J omega epsilon into E S. I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। आपको पता है सिग्मा तो एक कांस्टेंट है, ओमेगा एप्सिलॉन कांस्टेंट है, कांस्टेंट का कुछ मतलब नहीं है। यहाँ पर ही ई एस है, यहाँ भी आपका ई एस है, लेकिन यहाँ क्या है, जे है। ये जे किसको रिप्रेजेंट करता है, ये जे ये रिप्रेजेंट करता है कि displacement current density conduction current density lead करेगी बाय ninety degree. I hope यहाँ तक आपको समझ आना चाहिए कि जे डी एस है ना, डिस्प्लेसमेंट करंट डेंसिटी लीड करेगी किससे, कंडक्शन करंट डेंसिटी से, कितने डिग्री से, by ninety degree. I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। ये अपन को यहां से पता चलता है। ये सिग्मा और ओमेगा एप्सिलॉन तो कांस्टेंट है, इनका कोई मतलब नहीं है। ई एस इधर है, ई एस इधर है, यहाँ जे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इसका मतलब क्या हो गया, J D S J C S से लीड करेगी by ninety degree. I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। और आपको पता है जे Total current density equal to कितनी होती है, कंडक्शन करंट डेंसिटी प्लस कितनी होती है, displacement current density. I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। और अगर मैं कंडक्शन करंट डेंसिटी को रेफरेंस एज्यूम करता हूं, क्या एज्यूम करता हूं, कंडक्शन करंट डेंसिटी को अगर रेफरेंस एज्यूम करता हूं तो मेरे को बताओ ये क्या हो जाएगी, डिस्प्लेसमेंट करंट डेंसिटी इससे हमेशा क्या करती है, नाइन्टी डिग्री लीड करती है, तो ये मेरी हो जाएगी displacement current density J D S. और इन दोनों का सम आपको वेक्टर फॉर्म में आपको पता है दोनों का सम कैसे करते हैं, तो आपको पता है अगर ये जे सी एस है, ये जे डी एस है, तो ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, दोनों के सम को रिप्रेजेंट करेगा। ये किसको रिप्रेजेंट करेगा आपका, जे टी एस को रिप्रेजेंट करेगा, बिल्कुल जे टी एस को रिप्रेजेंट करेगा। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। वेक्टर एडिशन का पैरेललोग्राम रूल आपको पता होगा। ये ये अगर जे सी एस है, ये जे डी एस है, तो ये भी, ये और ये आपस में पैरेलल हैं, तो ये भी तो क्या होगी, जे डी एस ही तो होगी। ये आपको क्या होगा, ये अगर जे डी एस है तो ये भी आपको वेक्टर एडिशन तो I hope आता है, ये जे सी एस है, ये जे डी एस है, तो ये ऑपोजिट में क्या हो जाएगा, दोनों का सम हो जाएगा, और दोनों का सम कितना है, जे टी एस है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। अब कंसेप्ट ऑफ लॉस टेंजेंट आता है, तो देखो जे डी एस क्या होता है, टोटल करंट डेंसिटी से जितनी डिग्री से लीड करता है ना उसको अपन बोलते हैं लॉस एंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लॉस एंगल बोलते हैं। और इसके टेन, इसके है ना टेन को अपन क्या बोल देते हैं, लॉस टेंजेंट। क्या बोलते हैं, लॉस टेंजेंट बोल देते हैं। इस टेन थीटा को क्या बोलते हैं, लॉस टेंजेंट बोलते हैं। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। देखो ये आपकी हो गई टोटल करंट डेंसिटी, क्या हो गई, ये आपकी टोटल करंट डेंसिटी हो गई। और जे डी एस जे टी एस से जितनी डिग्री से लीड करेगा ना उसको बोलते हैं लॉस एंगल, और इसके टेन को बोलते हैं लॉस टेंजेंट बोलते हैं। I hope यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। और आपको पता है ये अगर थीटा है तो इसका मैं निकालूंगा टेन, तो देखो ये क्या हो जाएगा, अगर ये जे सी एस है तो इसका भी तो इसकी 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 लेंथ कितनी हो जाएगी, मोड ऑफ जे सी एस, और इसकी कितनी हो जाएगी, mod of J D S. I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगी या नहीं। लेंथ का मतलब क्या होगा, ये जो वेक्टर फॉर्म में इनका एम्पलीट्यूड तो होता है लेंथ, बिल्कुल ये ये हो जाएगा जे सी एस, ये हो जाएगा जे डी एस। मेरे को क्या निकालना है, टेन थीटा, तो मेरे को बताओ टेन थीटा कितना हो जाएगा, यही तो होगा J C S upon J D S होगा, magnitude of J C S upon J D S हो जाएगा। कितना हो जाएगा, J C S upon J D S. अब देखो टेन थीटा कितना हो गया, J C S upon J D S, इसको अपन बोलते हैं लॉस टेंजेंट। आपको पता है टेन थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, टेन थीटा हो जाएगा J C S of conduction current density का amplitude upon displacement current density का एम्पलीट्यूड के इक्वल हो जाएगा। और यहां से अगर अपन जेसीएस का एम्पलीट्यूड लूंगा तो कितना हो जाएगा, जेसीएस सिंपली कितना हो जाएगा, सिग्मा कांस्टेंट है तो सिग्मा आ जाएगा बाहर, और ईएस का एम्पलीट्यूड मान लिया मैंने एज्यूम कर लिया, ईएससी एज्यूम कर लिया इसका, मान लो ईएस का एम्पलीट्यूड अपने ईएससी एज्यूम कर लिया, और अपन को जेडीएस का एम्पलीट्यूड फाइंड आउट करना है अगर मेरे को, तो देखो इसका तो कितना एम्पलीट्यूड होता है, जे का तो आपको पता है वन होता है, तो ओमेगा एप्सिलॉन कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा ओमेगा एप्सिलॉन, और ईएस का एम्पलीट्यूड कितना हो जाएगा, ईएस का एम्पलीट्यूड अपना ये ले लिया, तो अपन को पता है टेन थीटा कितना होता है, इसका और इसका है ना रेशियो ही तो होता है, तो ईएस से ईएस आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन, कितना बचेगा, टेन थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, आपको पता है यही तो था sigma E S upon omega epsilon, E S ही तो था, बिल्कुल यही तो था। तो अगर ई एस से ई एस में अगर कैंसिल कर देता हूँ, ई एस के एम्पलीट्यूड को आपस में कैंसिल कर देते हैं, तो बताओ टेन थीटा की वैल्यू कितनी मिलेगी, टेन थीटा की वैल्यू मिलेगी सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन के इक्वल मिलेगी। इसको बोला जाता है लॉस टेंजेंट, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। और आपने जब इंट्रिंसिक इंपिडेंस पढ़ा था तो आपने पढ़ा होगा उसका कितना होता है, वो भी एक कॉम्प्लेक्स क्वांटिटी होती है, और उसके फेज के डबल का टेन किसके इक्वल होता था, सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन के इक्वल होता था। ये मैंने जब आपको इंट्रिंसिक इंपिडेंस पढ़ाया था तब मैंने बताया था। और अगर इन इक्वेशन को आपस में कंपेयर करूंगा तो कितना हो जाएगा, टेन थीटा किसके इक्वल हो जाएगा, loss tangent tan of two theta eta के इक्वल होगा या नहीं होगा, बिल्कुल। यहां से क्या हो जाएगा, loss angle two equal two into intrinsic impedance के एंगल के इक्वल हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। अगर मेरा ये मेरा टेन थीटा जिसको अपन बोलते हैं लॉस टेंजेंट, जिसको सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन बोलते हैं, अगर इसकी value greater than greater than greater than one होती है, वन से बहुत ज़्यादा होती है, तो ऐसे मीडियम को बोला जाता है गुड कंडक्टर मीडियम। क्या बोलते हैं, ऐसे मीडियम को गुड कंडक्टर बोला जाता है। और यही मेरी अगर लॉस टेंजेंट की वैल्यू, जिसको सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन कहते हैं, इसकी value much less than less than one होती है, तो ऐसे मीडियम को गुड डाइइलेक्ट्रिक मीडियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गुड डाइइलेक्ट्रिक मीडियम बोला जाता है। परफेक्ट कंडक्टर के लिए तो आपको पता है सिग्मा की वैल्यू कितनी होती है, इन्फिनिटी होती है। अगर कंडक्टर मेरा परफेक्ट होता, और गुड कंडक्टर के लिए कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन की वैल्यू मच ग्रेटर देन one होनी चाहिए। और अगर मेरा परफेक्ट डाइइलेक्ट्रिक के लिए तो सिग्मा की वैल्यू कितनी होती है, जीरो होती है। और गुड डाइइलेक्ट्रिक का कंसेप्ट क्या है, अगर कोई मीडियम गुड डाइइलेक्ट्रिक है तो उसका सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन की value much less than less than one होगी ही होगी। I hope यहां तक आपको समझ आ गया होगा। तो देखो एक एक बार एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था कि ओमेगा की वैल्यू अगर बहुत कम है, लो फ्रीक्वेंसी वाली वेव है तो उसके लिए कोई भी मीडियम हो तो उसके लिए सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन की वैल्यू तो क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी। अगर कोई मीडियम, अगर कोई वेव की ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी मच लो है, बहुत कम है, तो उसके लिए कोई मीडियम हो उसके सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन की वैल्यू तो क्या होगी, ज़्यादा ही होगी। तो उसके लिए कोई भी मीडियम हो, कैसा भी मीडियम हो, गुड कंडक्टर की तरह ही काम करेगा। I hope ये कंसेप्ट भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपकी वेव की ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी, वेव की फ्रीक्वेंसी कम है, वेव की फ्रीक्वेंसी कम होगी तो कोई भी मीडियम हो, ओमेगा की वैल्यू मच बहुत ही कम, बहुत ही कम है, तो आपको पता है सिग्मा अपॉन ओमेगा एप्सिलॉन की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी और इसकी वैल्यू ग्रेटर देन वन हो जाएगी। तो उसके लिए कोई भी मीडियम हो, कैसा भी मीडियम हो, गुड कंडक्टर की तरह ही काम करेगा। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। ये अपना कंसेप्ट होता है लॉस टेंजेंट वाला पूरा स्किन डेप्थ और लॉस टेंजेंट के बारे में आपको अच्छा खासा आइडिया आ गया होगा। तो अपन नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे गुड कंडक्टर मीडियम के लिए वेव का बिहेवियर कैसा रहेगा, गुड एंड डाइलेक्ट्रिक मीडियम के लिए वेव का बिहेवियर कैसा रहेगा, वेरियस मीडियम पढ़ेंगे जिसके अंदर अपन वेव का प्रोपगेशन पढ़ेंगे। I hope ये आज वाला आपको समझ में आ गया होगा, स्किन डेप्थ का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा और आपको और आपको है ना लॉस एंगल वाला कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। तो फिर इस लेक्चर के लिए इतना ही, तो thank you so much.